इस सेगमेंट में हम लोग डिस्कस करेंगे Free Expansion यानी मुक्त प्रसार के बारे में। ये Free Expansion होता क्या है, और ये वर्ड आप लोग ध्यान दीजिएगा क्योंकि मैं जब आपको जूल थॉम्सन इफेक्ट पढ़ाऊंगा तो वहां पे भी ये Free Expansion आएगा। इसको बस आप लोग एक छोटा सा शब्द या छोटा सा हेडिंग मत समझिए, बाद में जाके यही छोटे छोटे जो टर्मिनोलॉजी है ये आपके लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करने लगेंगे। जैसे पिछले टर्म पे हमने साइक्लिक प्रोसेस पढ़ा था, तो साइक्लिक प्रोसेस की क्रिया विशेषता थी, आपको याद होगा, नहीं याद है तो आप लोग जाइए पिछले लेक्चर्स को सारे देखिए। केवल हेडिंग पढ़ के मत जज कर लीजिए कि साइक्लिक प्रोसेस यानी चक्रीय प्रक्रम में तो उसके बारे में जानता हूंगा, नहीं, आप नहीं जानते। उसके माइन्यूट डिटेल्स को आपको कैरी आउट करना पड़ेगा कि उसके अंदर कौन कौन से डिटेल्स, उसका सिग्नेचर स्टेप क्या है, उसको आपके दिमाग में होना चाहिए। तो ये सारे लेक्चर्स हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में पड़े हैं, आप वहां जाइए, वहां पे बीएससी सेमेस्टर और यूनिट वाइज पूरे प्लेलिस्ट बने हुए हैं। जैसे ये BSc second semester unit number BSc second semester thermal physics का यूनिट नंबर वन से कनेक्टेड ये वीडियो है, तो वहां पे आपको मिल जाएगा सारा कुछ, ठीक है। फिलहाल हम लोग ये वीडियो शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं। Free Expansion, मुक्त प्रसार होता क्या है? If a system expands in such a way that no heat enters और leave the system and also no work done by the system और on the system, then the expansion is known as free expansion. मतलब ये कहना क्या चाहता है, देखिए, यदि किसी निकाय का प्रसार इस प्रकार हो कि निकाय में ऊष्मा न तो प्रवेश करे और न ही बाहर निकले, तथा निकाय द्वारा न तो कार्य किया जाए और न ही निकाय पर कार्य हो, तो इस प्रकार के प्रसार को मुक्त प्रसार कहते हैं। अभी दोनों कंडीशन को याद रखिए। क्या बोल रहा है कि पहला, ऊष्मा न तो प्रवेश करे और न ही बाहर निकले, यानी डेल्टा क्यू क्या हो, जीरो। चेंज इन हीट क्या होना चाहिए, जीरो। अच्छा, कंफ्यूज मत होइएगा, delta Q is equal to zero ये एडियाबैटिक प्रोसेस यानी रुद्धोष्म प्रक्रम की भी एक शर्त होती है, लेकिन यहां पे delta Q is equal to zero plus delta W equal to zero भी हो तो इसका मतलब वो मुक्त प्रसार के लिए है। जैसे मान लीजिए आपसे पूछ दे कि वो कौन सा प्रोसेस है जिसके लिए डेल्टा क्यू जीरो होता है, तो आप आंसर देंगे एडियाबैटिक प्रोसेस, रुद्धोष्म प्रक्रम। लेकिन अगर आपसे पूछ दे कि वो कौन सा प्रोसेस है जिसके लिए डेल्टा क्यू भी जीरो होता है प्लस साथ ही साथ डेल्टा डब्ल्यू भी जीरो होता है, तो आप जवाब देंगे कि ये Free Expansion के लिए होता है। अच्छा, अगर अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि वो कौन सा प्रोसेस है जिसके लिए केवल delta W equal to zero होता है, बताइए जल्दी से क्या जवाब देंगे? वो फिर आइसोकोरिक प्रोसेस हो जाएगा, यानी सम आयतनिक प्रक्रम। अच्छा, अगर आपसे पूछ लिया जाए वो कौन सा प्रोसेस है जिसके लिए D U equal to zero होता है, तो अभी तक आपका जो नॉलेज है उसके अनुसार डी यू जीरो किसमें था, साइक्लिक प्रोसेस में, और आइसोथर्मल में भी डी यू जीरो होता है, समतापी प्रक्रम में।
समझ में आया? और साइक्लिक यानी चक्रीय प्रक्रम में। तो ये सारे आपको पूरे फैक्ट याद रखने पड़ेंगे। वो कौन सा प्रोसेस है जिसमें delta V equal to zero होता है डीवी, तो ये भी आइसोकोरिक प्रोसेस के लिए है, ठीक है। अगर ये दोनों एक साथ कंबाइंड हो जाए तो वो वो Free Expansion भी हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर कंफ्यूजन नहीं पालिएगा, सारे लेक्चर्स बिना स्किप किए अच्छे से देखिए, तब जाके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा होगा, और सारे क्वेश्चंस इसी बीच में से ही आएंगे। तो ये Free Expansion की ये दोनों शर्तें हैं, ये दोनों एक साथ फॉलो होने चाहिए, यानी चेंज इन हीट जीरो होना चाहिए और वर्क डन जीरो होना चाहिए बाय द सिस्टम या ऑन द सिस्टम. ये अब फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics को अप्लाई करिए तो dQ बराबर जीरो, dW बराबर जीरो, तो ऑटोमेटिक dU बराबर भी क्या मिल गया, जीरो। यानी initial internal energy equal to final internal energy, यानी dU बराबर भी जीरो। लेकिन ये कंक्लूजन के रूप में आया है, पर ये इनिशियल कंडीशन के रूप में है, यानी Free Expansion की जो आवश्यक शर्त है ये दोनों है। अब ये दोनों चूंकि सेटिस्फाई करेंगे Free Expansion के लिए, मुक्त प्रसार के लिए, तो ऑटोमेटिक एक तीसरा कंक्लूजन क्या आ जाएगा, du इक्वल टू भी जीरो आ जाएगा, Free Expansion यानी मुक्त प्रसार में। तो यहां पे हम लोग क्या लिखेंगे, hence in the free expansion the initial and final internal energies are equal. हालांकि ये साइक्लिक में भी ये लागू होगा ये चीज, और आइसोथर्मल यानी समतापी में भी लागू होगा, पर यहां पे भी लागू होगा। लेकिन कौन कौन सी शर्तें किसके किसके साथ किसमें लागू होंगी, इसको आप लोग जरूर से याद रखिएगा, ठीक है। तो आई होप जो लोग रेगुलर सारे वीडियोस मेरे देख रहे होंगे उनको ये अच्छा लगा होगा, ठीक है, और उन्हीं के लिए मैं ये इतना मेहनत करता हूँ, वर्क करता हूँ, ठीक है। आ, तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।